सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को दबाइए हमारी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। श्रीलंका के खिलाफ वनडे सीरीज के लिए टीम इंडिया का ऐलान हो गया है। चयनकर्ताओं ने दक्षिण अफ्रीका दौरे से पहले कप्तान Virat Kohli को आराम दिया है। मतलब वनडे सीरीज में Virat Kohli नहीं खेलेंगे और उनकी जगह opener Rohit Sharma कप्तानी करेंगे। वनडे सीरीज के लिए टीम इंडिया में hardik Pandya की वापसी हुई है, जिन्हें टेस्ट सीरीज से आराम दिया गया था। साथ ही चयनकर्ताओं ने तेज गेंदबाज Siddharth Kaul को मौका दिया है। श्रीलंका के खिलाफ तीन मैचों की वनडे सीरीज 10 दिसंबर से शुरू होगी। वनडे सीरीज के लिए यह होगी भारतीय टीम: Rohit Sharma कप्तान, Shikhar Dhawan, Ajinkya Rahane, Shreyas Iyer, Manish Pandey, Kedar Jadhav, Dinesh Karthik, MS Dhoni, hardik Pandya, Akshar Patel, Kuldeep Yadav, Yuzvendra Chahal, Jaspreet Bumrah, Bhuvneshwar Kumar और Siddharth Kaul. तो दोस्तों, आपको क्या लगता है, क्या इस टीम में कोई बदलाव होना चाहिए या नहीं, और आपके क्या विचार है भारतीय टीम के नए कप्तान के बारे में, और आपको भारतीय टीम का नया कप्तान कैसा लगा? अपने विचार कमेंट में जरूर दीजिएगा। इसी तरह की बेहतरीन खबरों के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए।